हेलो स्टूडेंट्स तो आज मैं बात करने वाला हूँ कुछ ट्रिक के बारे में, जिन ट्रिक का उपयोग करके आप किसी भी प्रकार के नंबर का प्रोडक्ट विद इन वन और टू सेकंड्स में निकाल सकते हैं। इससे आपका कैलकुलेशन काफ़ी स्ट्रांग हो जाएगा, जो कि आपको आगे की स्टडी यानी कि मैथमेटिक्स पढ़ने में काफ़ी हेल्पफुल होगा, काफ़ी आपकी हेल्प करेगा। हेलो स्टूडेंट्स तो आज मैं बात करने वाला एक बेहतरीन मेथड, एक ट्रिक, जिससे हम किसी भी संख्या का फाइव से मल्टीप्लाई करें तो हम आंसर को जल्द से जल्द प्राप्त कर सकें। बहुत ही इजी ट्रिक है। किसी भी नंबर को अगर फाइव से मल्टीप्लाई करना है तो उसका आंसर हमें थ्री टू फाइव सेकंड के अंदर ला देना है। चलिए हम देखते हैं। तो ध्यान दीजिएगा, लिखा है एट मल्टीप्लाई बाई फाइव, कुछ नहीं करना है, इसको अब हाफ कर देना है। आपको सबसे पहले एट का मल्टीप्लाई फाइव से करना है तो एट के साथ में जीरो लगा देना है, यानी कि एट्टी, और फिर इसको आधा कर देना है तो इसका आधा क्या हो जाएगा फोर, और जीरो का आधा तो जीरो होता ही है। बहुत ही इजी मेथड है। जैसे लिखा सिक्सटीन मल्टीप्लाई फाइव यानी कि वन सिक्स जीरो कर देंगे, लास्ट में जीरो लगाएंगे और फिर इसका आधा कर देंगे तो क्या हो जाएगा आपका एट, और जीरो का आधा क्या हो जाएगा जीरो। तो इस प्रकार से हम किसी भी संख्या का आंसर अगर मल्टीप्लाई करना है उसे फाइव से, किसी भी संख्या का मल्टीप्लाई यदि फाइव से करना है तो उसका आंसर हम विद इन वन और टू सेकंड्स में ला सकते हैं इजीली। अब है टू थ्री तो जीरो कर देना है, इसको हाफ करना है तो इलेवन टू जा ट्वेंटी टू बचा वन फाइव हो जाएगा, यानी कि वन हंड्रेड फिफ्टीन इसका आंसर हो जाएगा। यहाँ पर देखते हैं फोर फाइव जीरो इसको हाफ करेंगे तो ट्वेंटी टू टू जा फोर्टी फोर एंड फाइव, यहाँ से वन बचा था तो टेन हो गया, टू फाइव जा टेन हो जाएगा, यानी कि टू हंड्रेड ट्वेंटी फाइव इसका आंसर हो जाएगा। यहाँ हम करते हैं तो एट सिक्स जीरो हाफ करेंगे फोर थ्री जीरो का जीरो, यानी कि फोर हंड्रेड थर्टी इसका आंसर हो जाएगा। यहाँ देखते हैं nine eight zero, nine eight zero कर देना अपने से, टू फोर जा टू नाइन जा जीरो, यानी कि फोर हंड्रेड नाइन्टी इसका आंसर हो जाएगा। यहाँ देखते हैं तो वन टू थ्री जीरो कर देंगे, अब टू सिक्स जा और फिफ्टीन टू जा, यानी कि सिक्स हंड्रेड फिफ्टीन इसका आंसर हो जाएगा। चलते हैं यहाँ, अगर बड़ी संख्या होगी तो two three five six last में क्या करना है जीरो, इलेवन टू जा ट्वेंटी टू बचा वन फिफ्टीन हो गया है, इलेवन टू सेवन जा एंड टू एट जा, जीरो है तो जीरो, यानी कि वन वन सेवन एट ज़ीरो आपका आंसर हो जाएगा। तो इस प्रकार से हमने क्या देखा कि किसी भी संख्या का मल्टीप्लाई अगर हमें फाइव से करना है तो विद इन वन और टू सेकंड में उसका आंसर प्राप्त कर सकते हैं। बहुत ही सिंपल मेथड है, हम एक बार फिर से रिवाइज करते हैं। हमें एट का मल्टीप्लाई अगर फाइव से करना तो क्या करेंगे, सबसे पहले एट के साथ में जीरो लगा देंगे। सिक्सटीन का मल्टीप्लाई फाइव से करना तो क्या करना है, सिक्सटीन लिखना, उसके साथ में आपको जीरो राइट कर देना है। फिर हो गया हाफ कर देना है, एट का हाफ फोर हो जाएगा, जीरो का हाफ जीरो, सिक्सटीन का हाफ एट, जीरो का हाफ जीरो। तो चलिए नेक्स्ट ट्रिक में हम बात करते हैं किसी भी नंबर का मल्टीप्लाई जो हम इलेवन से करते हैं तो इजली हम इसे किस ट्रिक से कर सकते हैं, तो उस ट्रिक की आज हम बात करने वाले हैं। ये ट्रिक भी वेरी सिंपल है, जैसे हम किसी नंबर का मल्टीप्लाई फाइव से करते थे उसी के जैसे काफ़ी सिंपल ये ट्रिक है। कुछ भी आपको नहीं करना है, फाइव है तो पहला नंबर आपको फाइव ऐड करना है, इसके बाद दोनों नंबर को ऐड कर दो, फाइव प्लस टू सेवन हो जाएगा और लास्ट में टू है तो आपको टू राइट कर देना, ये आपका आंसर हो गया। बहुत ईजी मेथड है, कुछ नहीं करना है। पहले पहला नंबर ऐड करो, फिर इन दोनों को ऐड कर दो और सेवन हो जाएगा, फिर लास्ट में इस नंबर को फिर से आपको पुट कर देना है, बस हो गया। तो काफ़ी इजी ट्रिक होगी। आगे चलते हैं, पहला नंबर सेवन तो सेवन राइट करेंगे, सेवन प्लस वन एट और लास्ट में वन है तो वन। यहाँ देखते हैं तो थ्री, तो पहले थ्री दोनों नंबर को ऐड करेंगे तो थ्री प्लस फाइव एट हो जाएगा, लास्ट में फाइव है तो क्या राइट कर देंगे, फाइव राइट कर देंगे। चलिए आगे चलते हैं, वन है तो वन, टू प्लस वन आपका हो जाएगा थ्री और फाइव प्लस टू आपका हो जाएगा सेवन, लास्ट में फाइव है तो आपको फाइव कर देना है। आगे चलते हैं तो पहला नंबर क्या है, थ्री, तो यहाँ राइट करेंगे हम थ्री। फिर इसके बाद इन दोनों को हमें ऐड कर देना है तो हो जाएगा थ्री प्लस वन फोर। फिर इसके बाद इन दोनों को ऐड कर देना है तो वन प्लस टू हो जाएगा आपका थ्री। फिर इसके बाद इन दोनों को ऐड कर देना है तो टू प्लस सेवन हो जाएगा नाइन और फिर लास्ट में नाइन सेवन को राइट कर देना है। तो इस तरीके से आपको ये आंसर होगा। तो किसी भी नंबर का मल्टीप्लाई अगर हमें इलेवन से करना है तो बहुत ही आसानी के साथ हम कर सकते हैं। चलिए उसी ट्रिक्स को हम फिर से अपनाते हैं। मैंने क्या बोला, पहले पहला नंबर यानी कि सेवन, फिर इन दोनों को ऐड करो तो हो जाएगा एट प्लस सेवन फिफ्टीन, तो फिफ्टीन के लिए फाइव आपको यहाँ राइट करना है, कैरी आपका यहाँ पास हो जाएगा। फिर इसके बाद इन दोनों को ऐड करेंगे तो नाइन प्लस एट हो जाएगा सेवनटीन, सेवनटीन के लिए आपको सेवन यहाँ और कैरी यहाँ राइट कर देना है। इन दोनों को ऐड करेंगे नाइन प्लस फोर हो जाएगा आपका थर्टीन, थ्री यहाँ वन आपको कैरी कर देना है। फोर प्लस थ्री आपका सेवन, कैरी नहीं है तो वहाँ नहीं पुट करेंगे कुछ। थ्री प्लस टू आपका फाइव, तो फाइव ऐड करेंगे। नाइन प्लस टू आपका हो जाएगा इलेवन, तो वन यहाँ हो जाएगा और वन यहाँ हो जाएगा। और फिर लास्ट में आपको क्या ऐड कर देना है, नाइन।
अब इसका आंसर लिखेंगे तो सेवन प्लस वन आपका eight, five plus one six, seven plus one eight, three तो थ्री, सेवन तो seven, five plus one six, one है तो वन एंड नाइन है तो नाइन, ये आपका आंसर हो जाएगा। यानी किसी भी कितनी भी बड़ी नंबर हो, अगर हमें उसका मल्टीप्लाई इलेवन से करना है तो बड़ी ही आसानी के साथ हम उस नंबर को मल्टीप्लाई करके उसका आंसर प्राप्त कर सकते हैं। चलिए इसी ट्रिक का उपयोग हम और आगे करते हैं। क्या हमारी इलेवन वाली ट्रिक यहाँ पर, यानी कि अगर हम इस नंबर को 55 से मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो कोई क्या हमारी ये ट्रिक यहाँ पर काम करेगी? तो चलिए देख लेते हैं। 55 हम क्या लिख सकते हैं, 11 मल्टीप्लाई बाई 5। तो हम क्या करते हैं, पहले इसको 11 वाली ट्रिक के अकॉर्डिंग क्या करेंगे, 11 से मल्टीप्लाई करेंगे, फिर 5 वाली ट्रिक से हम इसको 5 से मल्टीप्लाई कर देंगे। बहुत ईजी होगा, बस एक बार देखते हैं। तो 11 वाली ट्रिक क्या करती है कि पहले इसको राइट करेंगे तो हो गया आपका 4, फिर 4 प्लस टू क्या हो जाएगा आपका 6, 6 प्लस टू क्या हो जाएगा आपका 8, और फिर से 6 प्लस टू आपका हो जाएगा 8, फिर से 8 प्लस टू क्या हो जाएगा आपका 10, तो यहाँ हो जाएगा 1 एंड 0, और फिर लास्ट में 8 है तो क्या हो जाएगा आपका 8। इसका आंसर लिखेंगे तो क्या हो जाएगा 4 6 8 9 0 एंड 8। अब मैंने क्या बोला, 5 से मल्टीप्लाई, तो 5 से मल्टीप्लाई करने के लिए हम क्या करते हैं, लास्ट में 0 लगा लेते हैं और सबको हाफ कर देते हैं। चलिए तो ये हो जाएगा आपका टू टू जा फोर, टू थ्री जा सिक्स, टू फोर जा एट, ये आपका फोर्टी फाइव टू जा नाइन्टी और ये आपको हो जाएगा फोर्टी टू जा एट्टी, यानी कि two three four four five four zero ये आपका आंसर हो जाएगा। तो इस तरीके से जो हमारी इलेवन बाई ट्रिक है वो हम 55 को मल्टीप्लाई करने पर भी यहाँ पर आसानी के साथ कर सकते हैं। यहाँ देख लेते हैं क्या इस पर ट्रिक काम करेगी। तो इसको भी हम क्या लिख सकते हैं, इलेवन इंटू टू। तो पहले हम इलेवन के अकॉर्डिंग सॉल्व करेंगे, इसके बाद फिर हम वहाँ उसको डबल कर देंगे। देख लेते हैं, तो पहले क्या होगा आपका टू, फिर इसके बाद two plus zero two, zero plus four four, four plus eight twelve, eight plus two ten, और लास्ट में हो जाएगा आपका टू। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, two two five three zero two. अब इसको डबल कर देना है, डबल कर देते हैं, ये आपका हो जाएगा four zero six ten, carry चला जाएगा उधर तो टू टू जा फोर प्लस फाइव और टू टू जा आपका हो जाएगा फोर। यानी कि इस तरीके से हम इसका आंसर भी बड़ी आसानी के साथ निकाल सकते हैं। तो ये थी ट्रिक जिसमें हम किसी भी नंबर को 11 से मल्टीप्लाई करके बहुत ही आसानी के साथ विद इन वन और टू और मैक्सिमम थ्री सेकंड्स में हम इनका सोल्यूशन या इनका प्रोडक्ट फाइंड कर सकते हैं। तो चलिए हम एक और ज़बरदस्त ट्रिक के बारे में बात करते हैं।
अगर हमें इस तरह की संख्याओं का प्रोडक्ट पता करना है तो बड़ी ही आसानी के साथ हम पता कर सकते हैं। जैसे लिखा है फाइव यहाँ भी है, फाइव यहाँ, तो फाइव से बढ़ा करके दो बार फाइव आया, एक यहाँ एक यहाँ, तो फाइव एक बढ़ा करके सिक्स कर लेना है। और फिर इसका मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा फाइव सिक्स जा आपका थर्टी, और फिर इन दोनों का हम आपस में मल्टीप्लाई कर देंगे, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन। तो इस तरीके से हमारा आंसर हो जाएगा। काफ़ी ईजी है। फाइव यहाँ भी है, फाइव यहाँ भी है, तो फाइव से एक बढ़ा करके हमको क्या कर लेना है सिक्स, और फिर थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन, यानी कि थर्टी और ट्वेंटी वन हमारा आंसर हो जाएगा। सेम चीज़ फोर फोर, यानी कि फोर फाइव जा आपका ट्वेंटी और सिक्स फोर जा आपका हो जाएगा ट्वेंटी फोर। फिर से वही चीज़ थ्री थ्री, यानी कि थ्री फोर जा आपका ट्वेल्व एंड नाइन वन जा नाइन। तो यहाँ पर सिंगल डिजिट आ रहा है, इसलिए हम क्या करेंगे उसको डबल डिजिट में बनाने के लिए जीरो ऐड कर देंगे, यानी नाइन वन जा नाइन सिंगल डिजिट में आ रहा प्रोडक्ट, उसको हमें डबल डिजिट में रखना है। इसका हमें ध्यान देना है कि अगर प्रोडक्ट आपका सिंगल डिजिट में आता है तो उसके पहले हम जीरो लगाकर उसको डबल कर लेंगे। आगे चलते हैं, तो यहाँ पास इलेवन है, यहाँ पास भी इलेवन है, तो इलेवन का मल्टीप्लाई ट्वेल्व से करेंगे तो हो जाएगा आपका वन हंड्रेड थर्टी टू और फिर थ्री सेवन जा आपका ट्वेंटी वन। इसके बाद फिर सिक्स सिक्स यानी कि सिक्स वन जा फोर्टी टू, नाइन वन जा तो नाइन, यानी कि उसको हम जीरो नाइन कर लेंगे। तो इस तरीके से अगर हमें यहाँ पर दो संख्याओं का प्रोडक्ट पता करना है तो हम बड़ी ही आसानी के साथ निकाल सकते हैं। यहाँ पर आपको एक चीज़ का ध्यान देना है कि जो यह है हमारी ट्रिक काम करती है उसमें दो कंडीशन होती है। कंडीशन नंबर फर्स्ट क्या होगी कि जो नंबर हमें दी जाएंगी वो एक ही टेंस के बीच की होनी चाहिए। एक ही टेंस के बीच की मतलब जैसे दिया गया एट्टी टू, तो हम इसको एट्टी एट से मल्टीप्लाई करेंगे, यानी कि एट यहाँ है तो एट यहाँ भी होना चाहिए। तो ये कंडीशन नंबर फर्स्ट होगी, यानी कि ये पहली शर्त है। फिर एट एट यानी कि एट नाइन आपका सेवेंटी टू एंड एट टू जा सिक्सटीन। तो इस तरीके से हम आंसर पता कर सकते हैं। कंडीशन नंबर दूसरी क्या होगी कि अगर हम लिया है नाइन थ्री यानी कि नाइन्टी थ्री लिया तो एक ही टेंस की होगी, यानी कि यहाँ नाइन ही होगा, ये तो फिक्स है। इसके बाद हमारा जो वंश होगा तो वंश का सम टेन आना चाहिए, यानी कि थ्री प्लस सेवन टेन होना चाहिए, eight plus two ten, nine plus one ten, seven plus three ten, one plus nine ten, आपका six plus four ten, seven plus three ten. यहाँ पर भी आपको ध्यान देना है इसी के यही दो कंडीशन है। पहली कंडीशन कि जो टेंस हो वो सेम डिजिट होना चाहिए। दूसरी कंडीशन क्या होगी कि सम ऑफ यूनिट डिजिट, यानी कि यूनिट डिजिट का योग फल आपका टेन आना चाहिए। तो इस प्रकार से हम इस ट्रिक से इसका मल्टीप्लिकेशन यानी कि प्रोडक्ट बड़ी ही आसानी से निकाल सकते हैं। तो ये आपका क्या हो जाएगा, नाइन है नाइन, तो ये नाइन टेन जा नाइन्टी एंड सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन। तो इस तरीके से हम इस ट्रिक का उपयोग करके बड़ी ही आसानी से इस प्रकार के नंबर का मल्टीप्लाई कर लेंगे। और नेक्स्ट वीडियो में हम ऐसे ही और नई ट्रिक को बारे में बात करेंगे। तो तब तक के लिए जय हिंद।